हाई अब्रिवन दिस इस मीर और आज की इस वीडियो में मैं कुछ मिट्स को लेकर क्लियर करने वाला हूँ जो कि कोविट-19 यानि की कोरोना वाइरस के बारे में और ये मिट्स हमारे कंट्री में बहुती तेजी से फैलती जा रही है जिसकी वज़े से कुछ लोग जुगाड की इन्फरमेशन मैंने WHO यानि की वर्ल्ड हेल्थ और्गनेजेशन से ही ली है जो कि इसकी ओफिशियल वेबसाइट पर भी अपलोड़ेड है और इस वीडियो में मैंने उन्हीं इन्फरमेशन को आसान भासा में एक्स्प्लेइन करने की कोशिश किया है ताकि वो इन्फरम तक यह वार्त पूरी तरह से खतम नरहीं हो जाता तफिश हमें किसी भी विमारिया इन्फक्टिट परसं से कम से कम डेड़ मीटर की दूरी बनाए रखनी चाहिए क्योंकि यह वारिस इतना हैं कि आगर कोई infected person खासता है या चीकता है तो ये वाइरस लगबग एक मीटर की दूरी हवा में travel कर सकते हैं और उसके बाद ये direct surface पर आ जाते हैं तो इसलिए according to WHO कम से कम किसी भी इंसान को डेड़ मीटर की दूरी बनाये रखनी चाहिए तो अब बात करते हैं इसके कुछ myths के बारे में जिसमें कुछ लोगों का ये मानना है कि COVID-19 यानि की Corona virus सिर्फ गर्म और सर्द मौसम में ही फैल सकता है तो आपको ये बता दू कि ये virus किसी भी climate में आसानी से फैल सकता है क्योंकि हमारे body का normal temperature भी 36.5 degree Celsius से 37 degree Celsius तक रहता है तो अगर ये virus एक बार आपकी body में enter हो जाये तो इनको बाहरी मौसम से कोई भी फरक नहीं पढ़ने वाला फिर चाहे आप गरम पानी से ही क्यों न नहाले तो आप चाहे किसी भी जगह पर हो और वहां का मौसम कैसा भी हो आपको सौधानिया बरतनी चाहिए और अपने आख, मूँ और अपने हाथ को अच्छे से धोते रहना चाहिए and that would be best option for you to stay away from this virus myth no.2 coronavirus मच्चडों के काटने से नहीं फैल सकता है तो आपको ये बता दू कि अभी तक ऐसा कोई सबूत नहीं मिला है और ना ही ये ऐसी कोई जानकारी मिली है जिससे कि ये साबित हो सके कि coronavirus मच्चडों के दोवारा फैल आया जा सकता है या नहीं अभी तक इस virus के फैले जाने का सिर्फ एक ही तरीका सामने आया है और वो ये है कि किसी भी infected person के close contact में जाने से so to be escape from this virus keep maintaining the distance from those people who are suspected or infected with this virus अब जो तीसरा point है वो कुछ लोगों के लिए मित है और कुछ लोगों के लिए question है और वो ये है कि क्या hand dryers और ultraviolet disinfection lamp coronavirus को खतम कर सकते हैं तो इसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं hand dryers coronavirus को खतम नहीं कर सकते हैं और ना ही हमें अपने skin पर ultraviolet lamps का यूज करना चाहिए क्योंकि इससे skin infection होने के खत्रे बढ़ जाते हैं तो जब भी आप अपने हाथों को अच्छे से धो लें तो उनको सुखाने के लिए किसी soft towel से पोच लें या किसी गर्म हवा में सुखा दें अब जो चौथा मीत है जिसमें लोगों का ये मानना है कि अपने पूरे बोड़ी पर alcohol और chlorine छिडिकने से corona virus को खतम किया जा सकता है तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है alcohol और chlorine को बोड़ी पर छिडिकने से हमारे बोड़ी के अंदर मौजूद virus खतम नहीं होने वाले है और तो और ऐसा करना हमारे लिए भी नुकसान दे साबित हो सकता है माना कि इन चीजों का यूज केटाणों को खतम करने के लिए किया जा सकता है मगर इनको खुद पर apply करने से पहले हमें doctors की भी सलाव लेनी चाहिए अब जो पांच्वां पॉइंट है उसको myth कहें या सवाल कहें लेकिन उसको भी clear करना बहुत ही जरूरी है और वो यह है कि क्या pneumonia की दवाईया लेने से या HIV की दवाईया लेने से या फिर anti-biotic लेने से coronavirus को रोका जा सकता है तो आपको यह बता दो कि pneumonia और HIV की दवाईया coronavirus के against बिलकुल भी work नहीं करने वाली और नहीं anti-biotics इस पर work करेगी क्योंकि anti-biotics bacteria के लिए होता है ना कि virus के लिए और यह virus इतना नया है कि इसको ठीक करने के लिए इसके लिए एक अलग दवाई का होना बहुत ही जरूरी है जिसके उपर अभी भी काम किया जा रहा है सो किसी भी medicines को लेने से पहले doctor की सला जरूर ले myth no.6 क्या लहसुन खाने से coronavirus को रोका जा सकता है तो आपको यह जान लेना चाहिए कि लहसुन यानि कि garlic हमारी health के लिए एक बहुत ही अच्छा option है बट अभी तक यह साबित नहीं हुआ है कि लहसुन खाने से coronavirus को रोका जा सकता है तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको किसी भी तरह के infection है तो उसके लिए आप तुरंती doctor को दिखाए ना कि लहसुन खाए आप जो साथ हमीत है वो बहुत सारे लोगों में common पाया गया है और वो यह है कि coronavirus सिर्फ जादा उमर वाले इंसानों को ही होता है और जवानों को और बच्चों को इससे डरने की कोई जोरत नहीं है तो आपको यह बता दू कि ऐसा कुछ भी नहीं है coronavirus किसी भी इंसान को हो सकता है और जो लोग बूढ़े हैं इनको पहले सही अस्तमाद, diabetes या heart disease जैसी बिमारिया है और वो इंसान भी जिनके immune system पहले सही कमजोर है उनको इस virus से infected होने के chances ज़ादा है लेकिन इस virus से बचने के लिए साधानिया हर उमर के लोगों को follow करनी चाहिए पर चाहे वो इंसान किसी भी उमर का क्यों नहीं हो myth number 8 क्या चाइना से import किये गए products किसी इंसान को बिमार कर सकते हैं तो इसका जवाब ये है कि अभी तक ऐसा कोई मामला सामने नहीं आया है जिसमें कोई इंसान किसी product के through infected हो जाए और अभी तक ये भी clear नहीं हुआ है कि ये virus surface पर कितनी देर तक जिंदा रह सकते हैं तो इससे बचने के लिए हम ये कर सकते हैं कि जो भी चीज़े हमारे पास आती हैं हम उनको यूज करने से पहले एक बार अच्छे से साफ कर लें and that should be our first action before use any product myth no.9 क्या face mask पहनने से हमें coronavirus नहीं हो सकता तो आपको ये बता दू कि ये बात भी पूरी तरह से सच नहीं है क्योंकि ज़्यादा तर लोग जिस टाइब के mask का यूज कर रहे हैं वो बहुती हलका और बहुती low quality का होता है जो कि WHO के according बिल्कुल भी recommended नहीं है क्योंकि वो mask चेहरे पर अच्छे से fit नहीं होता है जिसकी वज़े से अगर को infected person उनके सामने आकर छीग दे तो उन छीग की बूदो को वो mask पूरी तरह से block नहीं करता है जिसकी वज़े से कुछ बूदे उनके चेहरे पर भी रूख सकती है इवेन ये virus उनके eyes के थुरू भी उनकी body में enter कर सकती है जो कि किसी भी इंसान को infected बनाने के लिए काफी है तो इस virus से बचने के लिए हमें सिर्फ वही mask पहना चाहिए जो कि चेहरे पर अच्छे से fit हो और किसी भी droplets को आसानी से block कर सके जो कि आपको किसी भी medical store पर मिल सकती है और जो इंसान किसी भी तरह की infection से infected है उनको तो ये mask जरूर पहना चाहिए ताकि उनके body में जो virus है वो किसी दूसरे तक travel ना कर सके और उनके छीक के droplets को उनके mask तक ही सीमित रखे तो इसी भी हर किसी को सिर्फ वही mask पहना चाहिए जो कि डॉक्टर के दुवारा recommended हो जो कि आपको medical store पर मिल सकती है अब दस्वा नमबर कोई myth नहीं बलकि एक suggestion है और वो ये है कि अभी तक इस virus का कोई exact इलाज नहीं मिला है तो इससे बचने के लिए हर किसी को खुद सही कुछ साउधानियों को बरतने की ज़रूत है जैसे कि अपने हाथ और अपने face को अच्छे से दिन में 3-5 बार धोते रहें और किसी भी alcoholic based sanitizer का use करें जिसमें alcohol की मात्रा लबग 60-70% तक होनी चाहिए और अगर आपको ऐसा लगे कि आपके आसपास में कोई इनसान या आप खुद किसी भी तरह के infections के contact में आते हैं तो तुरंट डॉक्टर को जरूर दिखाएं क्योंकि एक सही फैसला आपके और आपके आसपास के लोगों की जान बचा सकता है तो इस वीडियो में बस इतना ही तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को आप लाइक करे या ना करे बट इन informations को जहां तक हो सके वहां तक share जरूर करें यहां तक है आप मेरे इस वीडियो को डाउनलोड करके किसी भी प्लैट्फॉम पर या खुद के यूट्यूब चैनल पर भी अप्लोड कर सकते हैं क्योंकि मैं इस वीडियो को Creative Commons की कैटिगरी में डालने में रहा हूँ जिसका मतलब आप इस वीडियो को क्योंकि में रहा हूँ